लॉकडाउन में ज़्यादातर लोग घरों में हैं, सड़कें खाली हैं, लेकिन इसके बावजूद भी सड़क दुर्घटनाओं में मौत का आंकड़ा बढ़ता ही जा रहा है। दरअसल ताज़ा मामला समालखा हलके से सामने आया है, जहां जीटी रोड स्थित एक फैक्ट्री के सामने दवाई लेने समालखा जा रहे गांव जटीपुर वासी 56 वर्षीय व्यक्ति जगबीर की सड़क पर खड़े ट्रक में टक्कर लगने से मौके पर ही दर्दनाक मौत हो गई। घटना की सूचना पाकर मौके पर पहुंची पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए Panipat के सिविल अस्पताल भिजवाया।
वो एक अपना जटीपुर गांव का आदमी था, एक जगबीर नाम का, वो गांव से आ रहा था, समालखा के लिए जा रहा था किसी काम, अपने निजी काम के लिए। तो वो कपूर फैक्ट्री के पास पहुंचे तो वहाँ एक ट्रक खड़ा था, उसमें पीछे उसमें टक्कर लगी, बाइक पे से वो मौके पे एक्सपायर हो गया था। उसकी कार्रवाई करा रहे हैं, मुकदमा दर्ज हो गया और 174 की कार्रवाई करा रहे हैं।
प्राथमिक तौर पर क्या कुछ लगा, किसकी क्या गलती है, कैसे हादसा हुआ कुछ?
वो ट्रक साइड में खड़ा था वैसे तो।
सड़क हादसों की बढ़ती दुर्घटनाओं पर रोक लगाने के लिए हम सभी को ट्रैफिक नियमों का पालन करना बेहद ही आवश्यक है, ताकि आपकी एक छोटी सी गलती की वजह से किसी के परिवार में मातम न छाए। मामले की जानकारी देते हुए जांच अधिकारी ने बताया कि अपने निजी कार्य के लिए समालखा की ओर जा रहे बाइक सवार 56 वर्षीय व्यक्ति की सड़क पर साइड में खड़े ट्रक की टक्कर लगने से मौके पर ही मौत हो गई। फिलहाल मुकदमा दर्ज कर मामले की तफ्तीश की जा रही है। जो भी दोषी पाया जाएगा उसके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। समालखा से City Tehelka के लिए रतनलाल की रिपोर्ट।